JAI HIND DOSTO, Kaise hain aap log। Film की स्टार्टिंग में हम एक लड़की को देखते हैं जो कि चोरी से एक बिल्डिंग में दाखिल हो जाती है। वो कंट्रोल रूम में जाती है जहां एक गार्ड सो रहा होता है और वो उसके गले में प्लास्टिक का फंदा लगा के कस देती है, जिससे उस गार्ड का गला दबने लगता है और वो सांस नहीं ले पाता। बहुत मशक्कत करके वो गार्ड अपने टूल बॉक्स के पास जाता है और उसके अंदर से चाकू निकाल के वो उस प्लास्टिक को काटने की कोशिश करता है, लेकिन इसी क्रिया में वो अपना ही गला काट डालता है और वो प्लास्टिक उससे नहीं कट पाता, जिसकी वजह से उसका ढेर सारा खून निकलने लगता है और उसकी वहीं पे मौत हो जाती है। दोस्तों फिर हमें दिखाया जाता है कि आखिर वो लड़की ये कत्ल क्यों कर रही थी। दोस्तों इस लड़की का नाम चेंग था जो कि एक कॉल सेंटर में काम किया करती थी। वो रोजाना लोगों को कॉल करके अपने प्रोडक्ट के बारे में बताती थी। चेंग बहुत गरीब थी और वो बहुत पैसा कमाना चाहती थी, इसीलिए वो दो पार्ट टाइम जॉब करती थी ताकि वो पैसे कमा सके। चेंग का एक सपना था कि वो अपने लिए एक बड़ा सा फ्लैट खरीदे, इसीलिए वो मेहनत करके पैसे बचा रही थी ताकि वो अपना ड्रीम फ्लैट खरीद सके। काम के बाद चेंग एक होटल रूम में जाती है जहां उसका बॉयफ्रेंड उससे मिलने आता है। उसका बॉयफ्रेंड एक अमीर आदमी था और उसकी बहुत ही बढ़िया जॉब थी, लेकिन वो शादीशुदा था और उसके साथ उसका अफेयर चल रहा था। वो बंदा उसके साथ इंटीमेट होता है और जब वो सो रहा होता है तो उसकी वाइफ का उसे कॉल आता है। वो अपनी वाइफ का कॉल उठाता है और उससे झूठ कहता है कि वो मीटिंग में है। उसकी वाइफ उसे घर आने के लिए कहती है तो वो तुरंत वहां से निकल जाता है। अगली सुबह चेंग जब वहां से निकलती है तो रिसेप्शनिस्ट उसे रोक लेती है। चेंग उससे पूछती है कि कल रात जो आदमी उसके साथ था वो कितने बजे यहाँ से निकला, तो वो उसे बताती है कि वो रात के दो बजे ही यहाँ से निकल गया था। वो औरत चेंग से पैसे मांगती है क्योंकि उस आदमी ने पैसे नहीं चुकाए थे और चेंग को अपनी सेविंग में से ही वो पैसे देने पड़ते हैं। दोस्तों फिर हमें चेंग के पास्ट के बारे में दिखाया जाता है। जब वो छोटी थी तो वो अपनी फैमिली के साथ एक रेंट के कमरे में रहती थी। उसकी बिल्डिंग के सामने वाली बिल्डिंग में एक लड़का था जो उसका दोस्त था और वो अक्सर उससे बातें किया करती थी। चेंग की फैमिली में उसके माता पिता, एक ग्रैंडपा और एक छोटा भाई था। एक दिन चेंग अपने दादा के पास बैठी हुई थी। उसके दादा ने उसे बताया था कि अब वो बहुत ही जल्द ये घर छोड़ के जाने वाले हैं क्योंकि यहाँ पे दंगे हो रहे हैं जिनकी वजह से उन्हें प्रॉब्लम हो सकती है। दोस्तों वहाँ पे मकान मालिक काफी दंगे कर रहे थे और वो जबरदस्ती अपना रूम खाली करवा रहे थे ताकि वो वहाँ पे एक लग्जरी बिल्डिंग बना सके। छोटी चेंग रात को प्रे किया करती थी कि वो बहुत अमीर बन जाए, जिससे वो अपना एक फ्लैट खरीदे जो नदी के पास हो और उनको वहाँ पे जगह की कमी भी ना हो। एक रात जब वो डिनर कर रहे होते हैं तो अचानक वहाँ पे दंगे शुरू हो जाते हैं। ग्रैंडपा उनसे कहते हैं कि वो चुपचाप अपना खाना फिनिश करें और बहुत जल्द उन्हें भी यहाँ से छोड़ के कहीं और जाना होगा। चेंग अपने सामने के बिल्डिंग वाले दोस्त से बात करती है जो उसे बताता है कि उसके मकान मालिक उन्हें जबरदस्ती वहां से निकाल रहे हैं और कल सुबह तक वो यहाँ पे मौजूद नहीं होगा। ये सुन के चेंग को बहुत बुरा लगता है और वो लड़का वहां से चला जाता है। बचपन में जब चेंग और उसके भाई की लड़ाई हुआ करती थी तो उसके पिता चेंग को ही हमेशा मारा पीटा करते थे।
एक दिन मार खाने के बाद चेंग उनसे रूठ के छत पे चली गई और कुछ देर बाद वो उसके पास आए और उससे कहा कि वो एक यूजलेस इंसान है जिसने सारी जिंदगी कोई भी काम नहीं किया है, जिसकी वजह से वो लोग गरीब हैं। उसके पिता ने उससे कहा कि वो उन जैसा ना बने, बल्कि वो खुद जॉब करे जिससे वो अमीर बन सके और एक नया फ्लैट ले सके। जब चेंग बड़ी हुई तो उसने अपनी माँ से कहा कि वो स्कूल छोड़ना चाहती है क्योंकि वो जॉब करके पैसे बनाएगी ताकि उनके घर की आर्थिक स्थिति ठीक हो सके। उसकी माँ ने उसे अनुमति दे दी और वो जॉब करने लगी। 2004 में उसकी माँ मर गई थी, जिससे उसे बहुत सदमा लगा था। उसने अपनी माँ को प्रॉमिस किया था कि वो उनको अपने नए फ्लैट में जरूर ले जाएगी, लेकिन वो ये नहीं कर पाई थी, जिसकी वजह से उसे बहुत बुरा लग रहा था। उसके बाद वो कमाने में जुट गई और उसने अपनी सेविंग्स बना ली। कुछ साल बाद वो अपने भाई के साथ एक फ्लैट देखने गई जिसकी खिड़की से नदी दिख रही थी। उसको वो फ्लैट बहुत अच्छा लगा, लेकिन वो काफी महंगा था, इसीलिए उसने एजेंट से कहा कि वो अपने ओनर से बात करे और इस फ्लैट को थोड़े सस्ते में कराए। ये सुन के एजेंट उससे कहता है कि वो उनसे बात करके इस बारे में बताएगा। चेंग उसी तरह का फ्लैट चाहती थी जो कि उसका ड्रीम था और वो उसको पाने के लिए बैंक में भी गई ताकि वो लोन ले सके, लेकिन वहां पे बैंक मैनेजर ने उसे लोन नहीं दिया क्योंकि वो पार्ट टाइम जॉब करती थी और अगर वो लोन लेती तो वो चुका नहीं पाती। कुछ दिनों बाद चांग के पिता की तबीयत खराब होने लगी और जब चांग ने उन्हें हॉस्पिटल ले जाकर चेकअप करवाया तो डॉक्टर ने उससे कहा कि ये बहुत ज्यादा बीमार हैं, इनको सांस लेने में तकलीफ हो रही है तो इनका ऑपरेशन करना पड़ेगा। चांग अपनी सेविंग्स को ऑपरेशन में नहीं देना चाहती थी, इसीलिए वो काफी डर जाती है। चांग एक इंश्योरेंस एजेंट से मिलती है जो उसे बताता है कि उसके पिता का हेल्थ इंश्योरेंस हो रखा है और अगर वो मरते हैं तो सारा पैसा उसको मिल जाएगा। अपने पिता के इलाज के लिए चांग अपने बॉयफ्रेंड से भी पैसे मांगती है, लेकिन वो ऐसा बॉयफ्रेंड था जो उससे मजे ले लेता था लेकिन उसे पैसे नहीं देता था। वो उससे कहता है कि अगर वो उसे पैसे देगा तो उसकी बीवी उससे पूछेगी कि पैसे कहाँ गए और उसके पास कोई बढ़िया बहाना नहीं है, इसीलिए वो उसे पैसे नहीं दे सकता। रात को चांग अपने पिता को डांटती है क्योंकि वो बीमार होने के बावजूद भी सिगरेट पी रहे थे। उसका पिता उल्टा उसे ही डांटता है और उससे कहता है कि उसे उसकी मदद नहीं चाहिए। एक रात चांग के पिता को सांस लेने में काफी तकलीफ हो रही होती है और चांग जब ये सुनती है तो वो उनके पास जाती है। वो ऑक्सीजन सिलेंडर को ऑन करती है पर वो मास्क उन्हें नहीं देती, जिससे उसके पिता को ऑक्सीजन नहीं मिलता और उनकी मौत हो जाती है। दोस्तों, चांग ऐसा इसीलिए करती है क्योंकि वो अपनी सेविंग्स खर्च नहीं करना चाहती थी, क्योंकि वो अपने घर का सपना टूटता हुआ नहीं देख सकती थी। उसके पिता की मौत के बाद वो हेल्थ इंश्योरेंस का पैसा उसे मिल जाता है और उसके पास ढेर सारे पैसे आ जाते हैं जिससे वो फ्लैट को आराम से खरीद सकती थी। अगली सुबह वो फ्लैट के ओनर से मिलने जाती है जहां एजेंट उसे जल्दी आने के लिए कहता है। जब वो वहां पहुंचती है तो एजेंट उससे कहता है कि अब बहुत देर हो चुकी है, उन ओनर्स को ऑलरेडी कोई मिल गया है जो कि दुगने दाम में वो फ्लैट लेने के लिए तैयार है। ये सुन के चांग को बहुत बुरा लगता है क्योंकि उस फ्लैट के लिए उसने बहुत कुछ किया था। जब वो ओनर्स वहां पे आते हैं तो वो उन्हें डांटती है और उनसे कहती है कि वो ऐसा कैसे कर सकते हैं, उनकी डील हुई थी कि वो उसे ही फ्लैट देंगे लेकिन वो किसी और को फ्लैट कैसे दे सकते हैं। वो ओनर्स उसकी एक नहीं सुनते और वहां से चले जाते हैं।
इस बात से चांग के दिमाग पे बहुत असर पड़ता है और वो सोचने लगती है कि आखिर वो इस फ्लैट को कैसे पाए। वो रात तक सदमे में होती है और उसका भाई उससे पूछता है कि क्या वो ठीक है, तो चांग उससे कहती है कि वो बिल्कुल ठीक है, वो जाके सो जाए। दोस्तों यहाँ चांग एक रास्ता निकालती है कि वो उस बिल्डिंग में जाके वहाँ के कुछ लोगों को मार डालेगी और मर्डर का सुन के उस बिल्डिंग में कोई फ्लैट नहीं खरीदेगा, इसीलिए वो उस बिल्डिंग में दाखिल हो जाती है और सबसे पहले वहाँ के गार्ड को मारती है, जो कंट्रोल रूम में स्टार्टिंग में हमें दिखाया गया था। दोस्तों अब कहानी प्रेजेंट में आती है जहाँ चांग अपना दूसरा शिकार करने के लिए जाती है। वो एक फ्लैट में जाती है जहाँ एक नौकरानी उसके लिए दरवाजा खोलती है। चांग उस पर हमला कर देती है और अपने चाकू उसकी आंखों में घुसा देती है, जिससे उसकी आंखें बाहर आ जाती हैं और उसकी मौत हो जाती है। उस फ्लैट में एक प्रेग्नेंट औरत थी जो अपने पति के आने का इंतजार कर रही थी। जब वो नौकरानी की आवाज सुनती है तो उसे लगता है कि उसका पति आ गया है और जब वो दरवाजा खोलती है तो वो चांग को देखती है जिसके हाथ में चाकू था और वहीं पे उसकी नौकरानी की लाश भी पड़ी थी। ये देख के वो काफी डर जाती है और दरवाजा लॉक करके अंदर छुप जाती है। तभी चांग उसका दरवाजा खोल के अंदर घुसती है ताकि वो उसे मार सके, लेकिन वो औरत उस रूम में उसे नहीं मिलती। जब चांग बाहर जाती है तो वो औरत उस पर हमला कर देती है। वो एक लकड़ी से उसके मुंह पे मारती है जिससे उसके चेहरे पे खरोच आ जाता है। चांग ये देख के उसका पैर पकड़ के उसे गिरा देती है, जिससे वो औरत पेट के बल गिरती है और उसका बच्चा बाहर निकलने वाला होता है। उसको पेट में दर्द होने लगता है और वो चांग से कहती है कि वो उसकी मदद करे, लेकिन चांग उसकी एक नहीं सुनती और उसे घसीट के आगे ले जाती है। वो एक प्लास्टिक से उसका मुंह ढक देती है जिससे वो सांस नहीं ले पाती और कुछ देर बाद तड़प के उस औरत की मौत हो जाती है। तभी उसका पति अपने रूम के बाहर आता है, जिसे उसकी गर्लफ्रेंड का कॉल आ जाता है तो वो उसे अटेंड करता है और जब वो वापस जाके डोरबेल बजाता है तो अंदर से कोई भी जवाब नहीं आता। ये देख के वो अपनी चाबी से दरवाजा खोलता है जहां उसे अपनी बीवी की लाश मिलती है। ये देख के वो काफी रोने लगता है और तभी चांग पीछे से उस पर हमला कर देती है। वो आदमी किसी तरह उठता है और चांग को पीटता है, लेकिन चांग उसे किसी तरह मार गिराती है जिससे उस आदमी की मौत हो जाती है। उसके बाद हमें दूसरा फ्लैट दिखाया जाता है जहां पे दो दोस्त रहा करते थे। उन दोनों ने वहां पे दो प्रोस्टिट्यूट को बुलाया हुआ था मजे करने के लिए। चांग उनके फ्लैट के बाहर पहुंचती है अंदर दाखिल होने के लिए, लेकिन तभी वहां पे एक बंदा आ जाता है जो कि उन लड़कों को ड्रग्स सप्लाई करने आया था। चांग उसे देख के छुप जाती है और वो लड़का उसे देख के हैरान हो जाता है। जब वो अंदर जाता है तो वो उस बंदे को ड्रग्स देता है और वो उससे पूछता है कि आखिर उसका दोस्त कहाँ है। वो बंदा उसे बताता है कि उसका दोस्त अंदर मजे कर रहा है। ज्यादा पीने की वजह से एक प्रोस्टिट्यूट बेहोश हो गई थी, तो वो लोग जबरदस्ती उसके नाक में वो ड्रग्स डालते हैं जिससे वो होश में आ जाती है। वो लोग उसके साथ मजे करने वाले होते हैं, लेकिन तभी चांग वहां पे आके डोरबेल बजाती है। जब वो सप्लायर दरवाजा खोलता है तो चांग अपने चाकू से उसका पेट फाड़ देती है, जिससे उसकी अतड़ियां बाहर आ जाती हैं और वो वहीं पे गिर जाता है।
दूसरा लड़का जब ये देखता है तो वो वहां से भागने लगता है, लेकिन चांग उसे पकड़ के उसे जान से मारने वाली होती है, लेकिन वो बंदा उस पर भारी पड़ता है जो उल्टा उसे पीटता है। जब वो चांग को जान से मारने वाला होता है तो चांग एक ग्लास उठा के उसके गले में घुसा देती है, जिससे उसका ढेर सारा खून निकलने लगता है और उसकी मौत हो जाती है। फिर वो उस प्रोस्टिट्यूट के पास जाती है और उसे भी जान से मार डालती है। उसके बाद वो रूम के अंदर जाती है जहां वो लड़का और वो प्रोस्टिट्यूट इंटीमेट हो रहे थे। वो पीछे से लड़के को पकड़ती है और उसके पीठ में स्टैब कर देती है, जिससे उसका ढेर सारा खून निकलने लगता है और उसकी मौत हो जाती है। फिर वो उसका प्राइवेट पार्ट काट के उस प्रोस्टिट्यूट के आगे फेंकती है, जिसे देख के वो प्रोस्टिट्यूट काफी डर जाती है और बेड के नीचे जाके छुप जाती है। चेंग उसे मारने के लिए चाकू चलाती है, लेकिन वो लड़की उसके हाथ पे मारती है, जिससे चाकू नीचे गिर जाता है और चेंग उसे लेने की कोशिश करती है। तभी वो लड़की चाकू उठा के चेंग के पैर में घुसा देती है और चेंग बेड की लकड़ी तोड़ती है और उस लड़की के मुंह में घुसा देती है, जिससे वो लड़की हिल नहीं पाती और वहीं पे बेहोश हो जाती है। चेंग अपने पैर से चाकू निकालती है और अपनी जुराब को वहां पे बांध लेती है ताकि वो अपनी ब्लीडिंग को रोक सके। तभी उस फ्लैट के अंदर से आवाज सुनकर वहां पे दो इंस्पेक्टर आते हैं और डोर बेल बजाते हैं। चेंग के पास कोई चारा नहीं होता तो वो दरवाजा खोलती है। वो इंस्पेक्टर उससे कहते हैं कि उन्हें अंदर आके तलाशी लेनी होगी क्योंकि उसके पड़ोसियों ने किसी के चिल्लाने की आवाज सुनी थी। चेंग उससे कहती है कि उसके दोस्त काफी ड्रंक थे, इसीलिए वो चिल्ला रहे थे और उनके यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है तो वो यहाँ से जा सकते हैं। तभी वो लोग चेंग के गाल पे निशान देखते हैं और वो समझ जाते हैं कि यहाँ जरूर कुछ गड़बड़ है। चेंग उन्हें वहां से भगाने की कोशिश करती है लेकिन वो लोग नहीं मानते और तभी वहां पे वो लड़की आ जाती है जिसके हाथ में चाकू था। वो चेंग पे हमला करती है तो वो इंस्पेक्टर उसे रोकने की कोशिश करते हैं। एक इंस्पेक्टर चेंग को पकड़ता है और दूसरा इंस्पेक्टर उस लड़की को संभालता है, लेकिन वो लड़की इतने सदमे में थी कि वो किसी को भी चोट पहुंचा सकती थी। वो उस चाकू से उस इंस्पेक्टर का गला काट देती है और गलती से इंस्पेक्टर से गोली चल जाती है जो कि दूसरे इंस्पेक्टर को जाके लगती है और इसी के चलते वहां पे मौजूद दोनों इंस्पेक्टर्स की मौत हो जाती है। चांग फिर उस सप्लायर के पास जाती है जो कि अभी जिंदा था। वो उसके हाथ में वो गन थमाती है और जबरदस्ती उसको ही चलवा देती है ताकि उसकी उंगलियों के निशान उस गन पे पड़ जाए और सबको लगे कि वही कातिल है। ये मास मर्डर करने के बाद चेंग वहां से भाग निकलती है और अगली सुबह हम चेंग को देखते हैं जो वापस अपनी जॉब पे लग जाती है। तभी उसे उस एजेंट का कॉल आता है जो उससे पूछता है कि क्या अब भी वो फ्लैट लेने के लिए तैयार है। तो चेंग उससे कहती है कि वो उस फ्लैट को लेने के लिए तैयार है लेकिन वो 1.3 डॉलर्स कम देगी। वो ऐसा इसीलिए कर रही है क्योंकि उसने न्यूज सुनी है कि वहां पे एक मास मर्डर हुआ है। वो एजेंट उससे कहता है कि वो ये डील पक्की कर ले क्योंकि ओनर इस फ्लैट को किसी भी हाल में बेचना चाहते हैं। दोस्तों यानी चेंग का प्लान काम कर गया था और वो मास मर्डर करने की वजह से कोई भी वहां पे फ्लैट नहीं खरीदना चाहता था, इसीलिए उसको अपॉर्चुनिटी मिल गई थी वहां पे सस्ते दाम में फ्लैट खरीदने की। रात को चेंग अपने बॉयफ्रेंड से मिलती है और उससे ब्रेकअप कर लेती है क्योंकि अब उसका सपना पूरा हो चुका था और उसे उसकी जरूरत नहीं थी। कुछ दिनों बाद वो फ्लैट को खरीद लेती है और वहां पे अपने भाई के साथ शिफ्ट हो जाती है। वो उस फ्लैट की खिड़की के पास जाती है जहां पे उसे नदी साफ साफ दिख रही थी, यानी उसका सपना अब पूरा हो गया था और ये मूवी यहीं पे खत्म हो जाती है।
तो दोस्तों ये थी इस फिल्म की कहानी जो कि चेंग की कहानी है। चेंग एक लड़की थी जो कि बचपन में बहुत गरीब थी और उसका घर बहुत छोटा था, जिसकी वजह से उसे रहने में काफ़ी दिक्कत होती थी। इसीलिए उसने सपना बनाया कि वो जब बड़ी हो जाएगी तो बहुत कमाएगी और अपनी इनकम से वो एक फ्लैट लेगी जिसमें उसको रहने की दिक्कत नहीं होगी। वो फ्लैट लेने का ऑब्सेशन उसका इतना ज़्यादा था कि वो उसके लिए कुछ भी कर सकती थी। उसने वो फ्लैट पाने के लिए वहाँ के लोगों को मार डाला और यहाँ तक कि उसने अपने पिता को भी नहीं छोड़ा था। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो जो कि बहुत खतरनाक थी। आपको ये वीडियो कैसी लगी आप हमें comment सेक्शन में ज़रूर बताएं और comment में ये भी बताएं कि आपका ऑब्सेशन क्या है। चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाएं नोटिफिकेशंस के लिए, और मूवी लिंक्स के लिए आप हमें Telegram पे फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मैं मिलता हूं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।